So hello everyone, uh, welcome to Engineers Career Point platform. My name is Gurvinder. So as per my promise, as per my commitment जो मैंने इस रीजन के स्टूडेंट्स के साथ किया है, specially to the students of Punjab, Haryana, Himachal, Jammu and Kashmir, Chandigarh, कि जिसमें उन बच्चों को डाउट रहता है या उनका सिर्फ एक जो लिमिट रहता है अपना अपनी स्टेट तक लिमिटेड है आप लोग कि हमें सिर्फ अपनी सिर्फ स्टेट में ही जॉब लेनी है, ठीक है, वो ड्रीम है आप लोगों का, लेकिन अब स्टेट का जो जॉब्स है वो अनसर्टेन है। इसी कारण से मैंने आपको पहले भी बहुत वीडियोस बनाया है कि जिसमें मैंने आप लोगों को ये बोला है कि आप लोगों के पास एक साल के अंदर मोर देन हंड्रेड एग्जाम्स लिखने की अपॉर्चुनिटी है और वो जैसे जैसे एग्जाम रहते रहे आते रहेंगे तो उसका मेरे को आप लोगों को बताना है कि ये अब इसका एडवर्टीजमेंट आ गया, इसका तैयारी आप कर सकते हैं, हम करवा रहे हैं नहीं करवा रहे वो एक अलग मैटर है। अदरवाइज एक अभी ऑप्शन का पता होना बहुत ज्यादा जरूरी है। कई बार सीटें उसमें ज्यादा आएंगी, कई बार सीटें उसमें कम आएंगी, तो ऐसी बहुत अपॉर्चुनिटीज हैं जो आप लोगों के पास होती है। ऐसी एक अपॉर्चुनिटी के साथ जो है oil India limited का एक पब्लिक सेक्टर है, one of the oil sector, public sector जो है ये, this is a Maharatna public sector, biggest public sector, one of the Maharatna oil India, right. इसमें रिक्रूटमेंट है, क्वालिफिकेशन, एज लिमिट मैं आपको सारा बता रहा हूं। इसमें आप लोगों को मैं, uh, क्योंकि हमारे प्लेटफॉर्म पे ज्यादातर जो है वो इंजीनियर ही है, तो एनवायरमेंट से जिसने बैचलर डिग्री किया है एनवायरमेंट इंजीनियरिंग के साथ 65% के साथ, तो उसमें आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। टू सीट्स हैं। केमिकल में दो वैकेंसीज हैं, सीनियर ऑफिसर इलेक्ट्रिकल के लिए टेन वैकेंसीज हैं, senior officer fire and safety में इलेवन वैकेंसीज हैं, senior officer internal audit eleven, mechanical forty one. Mechanical और इलेक्ट्रिकल स्टूडेंट्स, स्पेशली Mechanical और इलेक्ट्रिकल स्टूडेंट्स जिनको ये लगता है कि सर स्टेट में तो सिर्फ सिविल इंजीनियरिंग का वैकेंसीज आता है, हमारे लिए तो कोई ऑप्शन नहीं होता। इसका मैं आंसर आप लोगों को हर बार उसी चीज के लिए साथ करता हूं कि भाई अगर स्टेट में किसी डिपार्टमेंट में रिक्वायरमेंट अगर सिविल इंजीनियर का ज्यादा है तो ऑब्वियसली वो सिविल इंजीनियर का रखेगा। पब्लिक सेक्टर में अगर ज्यादा रिक्वायरमेंट Mechanical का है तो उसमें Mechanical रखेगा, इट्स वेरी सिंपल। जिसमें इलेक्ट्रिकल का ज्यादा रिक्वायरमेंट है वो इलेक्ट्रिकल को ज्यादा रिक्रूट करेगा। तो that depends upon organisation to organisation. और आप सभी को ये सारी वैकेंसीज को टारगेट करना चाहिए, आपको ये सारे एग्जाम्स लिखते रहना चाहिए, क्योंकि पर्पस एक ही है, सर मेरे को अपनी जॉब, जॉब लेनी है, जो मेरे को अपना जॉब प्रोफाइल करना है अपनी स्टेट के लिए करना है। तो जब तक तुम्हारा वो एग्जाम नहीं निकलता उस टाइम तक सर हम क्या करें, मोमेंटम कैसे मेंटेन करके रखें, प्रिपरेशन को अपनी कैसे कंटिन्यू रखें। सो ये वो चीजें हैं जिसमें आप अपना फॉर्म मेंटेन करके रख सकते हैं, अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू रख सकते हैं। और ये वैसे भी Maharatna है, इसका पे स्केल देखना बहुत ज्यादा हाई है। अब इसका जो भी आप लोगों में से Interested हैं इसकी प्रिपरेशन करने को लेकर स्पेशली इलेक्ट्रिकल और Mechanical के लिए YourPedia पे हमने बैचेस लॉन्च कर दिए। जिसने भी इसमें प्रिपरेशन करनी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है डायरेक्टली ज्वाइन करने का, सेकेंडली इसका google form एक दिया हुआ है कि अगर आपको डाउट्स हैं, मॉड्यूल की डिटेल्स डालनी है तो आप वहां पे पता कर सकते हैं कि मॉड्यूल के लिए preparation के लिए आप लोग वहां से आपको इन्फॉर्मेशन उसका मिल जाएगा। अदरवाइज डायरेक्टली ज्वाइन करके आप लोग इसका जो है preparation कर सकते हैं। डाउट आएंगे सर preparation के लिए, एग्जाम के लिए कितना टाइम है हमारे पास? रफली किसी भी ऐसे पब्लिक सेक्टर के लिए जब कोई एग्जाम आता है तो रफली आप लोगों के पास वही तीन से चार, तीन से चार महीने का एग्जाम का टाइम होता है। लेकिन इसमें मैं एक चीज और बताना चाहूंगा कि ऐसे ये जो एग्जाम्स आते हैं पब्लिक सेक्टर के, ये बहुत ही ईजी एग्जाम होते हैं, बहुत स्ट्रेट एग्जाम्स होते हैं, except some exams like BARC, ISRO वगैरह, इनके थोड़ा सा लेवल ऑफ एग्जाम थोड़ा अच्छा होता है। लेकिन HPCL, BHEL, BEL, HAL, HAL में भी एक अच्छा एग्जाम लेवल होता है। ये आपका ये oil आ गया, HRRL आ गया, ऐसे बहुत पब्लिक सेक्टर हैं जो एक साल के अंदर रिक्रूटमेंट करते हैं और जिसमें जो एग्जाम का जो लेवल है, मैं बोलूंगा अगर मैं कंपेरिजन करूं तो एसएससी जेई वाला लेवल है, इससे बियॉन्ड नहीं है। इसके प्रीवियस क्वेश्चन का भी सीरीज अभी हम स्टार्ट कर देंगे YourPedia पे, तो जो भी आप लोगों में से इसका preparation करना चाहता है तो डायरेक्टली YourPedia टीम के साथ जुड़ के, इंजीनियर्स Career Point की टीम के साथ जुड़ के आप अपना preparation स्टार्ट कर सकते हैं, राइट। नेक्स्ट इसको कंटिन्यू करते हैं। इंटरनल ऑडिट, Mechanical 41, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी 3। दिमाग में डाउट्स आएंगे सर सीटें तो बहुत कम है, भाई आप लोगों को एक ही चाहिए, आप लोग उसका तैयारी करो, preparation करना स्टार्ट करो। Electronics and communication again state में जॉब्स नहीं आती हैं, तो लेकिन यहाँ पे आपके पास अपॉर्चुनिटी है, आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद पेट्रोलियम, जियोलॉजिस्ट, एचआर की 13 वैकेंसीज, ये सारा है। अब मैं थोड़ी सी और डिटेल हम जानते हैं। ये अब पे स्केल देख लीजिए, 50,000 टू 1,60,000 का पे स्केल है, तो बहुत ज्यादा हाई है कॉन्फिडेंशियल सेक्रेटरी के लिए। इनके पे स्केल क्या है आप लोग एक बार चेक कर लो। जो Mechanical या इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए अगेन 60 टू 180, तो आपका जो सैलरीज हैं ये बहुत रफली सीटीसी जो है आपका तकरीबन तकरीबन महारत्ना, जितने भी महारत्नाज हैं सभी का 17-18 के आसपास जाता है, तो रफली सवा लाख डेढ़ लाख के आसपास आपका सैलरी बैठता है, राइट। एज लिमिट वो सारी डिटेल्स इसमें आपको मिल जाएगा, कितना रिलैक्सेशन है किस केस में वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। अब हम लोग जो डायरेक्टली आते हैं वो आते हैं इसके एग्जाम स्ट्रक्चर पे कि एग्जाम स्ट्रक्चर क्या है। जनरल के लिए फीस 500 प्लस टैक्सेस, उसके बाद बाकियों के लिए ये कोई फीस स्ट्रक्चर नहीं है। अब आ गया इसका exam structure, selection process very important. Phase 1 CBT computer based होगा, 100 नंबर का आएगा, एग्जाम पैटर्न इन्होंने दिया हुआ है। क्वालिफाइंग मार्क्स इसमें दिए हुए हैं 50% for the general OBC EWS और 40% मतलब for SC ST and PWD. Qualifying मतलब क्वालिफाइंग का मतलब ये नहीं है कि अगर मैंने 50% मार्क्स ले लिए तो मेरे को नेक्स्ट राउंड के लिए कॉल आ जाएगा, उसका मतलब नहीं होता। ये होता है कि तुम 50% मिनिमम लेने जरूरी है, उसके बाद आपको नेक्स्ट राउंड के लिए कॉल आएगा नहीं आएगा वो डिपेंड करेगा मेरिट के ऊपर, कितने नंबर ऑफ टाइम्स उन्होंने बुलाने हैं तो उसका मेरिट बनेगा, तो ये उसके लिए ये इन्होंने लिखा होता है वेटेज। उसके बाद interview वेटेज 15% इसका है, नो क्वालिफाइंग मार्क्स इसमें नहीं है। उसके बाद आपका आ गया ये इस टाइप ऑफ वैकेंसीज के लिए जो आपका ए ग्रेड सी के लिए है, सिमिलरली ग्रेड बी के लिए अगेन सेम प्रोसीजर। उसके बाद आपका आ गया for the qualification of professional skill test. इसमें देखो आप लोगों को यहाँ पे जितने भी सीबीटी होंगे, फेज टू प्रोफिशिएंसी टेस्ट वगैरह जिसमें भी होंगे, ये है specially for the confidential secretary के लिए। इसका जो है एग्जाम पैटर्न ये है। बाकी आप लोगों के लिए जो इंजीनियरिंग से रिलेटेड जो वैकेंसीज हैं उसका जो एग्जाम पैटर्न है वो ये है, CBT 100 marks, 50% 40%, interview 15, no qualifying marks, ये इसका एग्जाम पैटर्न है, राइट। उसके बाद आप आ जाइए इसके डिटेल्स पे कि इसमें कौन कौन से नंबर का कितना पार्ट आएगा। इसमें जो है आपका 100 क्वेश्चंस आपके आएंगे टोटल, जिसमें से 50% पार्ट जो रहेगा आपका टेक्निकल पार्ट रहेगा, 50% पार्ट जो है आपका इसका नॉन टेक्निकल पार्ट रहेगा। इसका मैं एक डिटेल वीडियो आपको बना दूंगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि 5 जनवरी से इसका जो है फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो गया और 29 जनवरी तक आप लोग जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इन्होंने डिटेल्स दिया हुआ है कि आपको इसको फॉर्म वगैरह कैसे फिल करना है। एग्जाम पैटर्न अगेन मैं दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ, एग्जाम पैटर्न इसका जो है आपको 50% इसमें आएंगे, टोटल 100 मार्क्स का आएगा, 50 मार्क्स का आपका आएगा टेक्निकल और 50 मार्क्स का आपको आएगा इसमें नॉन टेक्निकल पेपर। बहुत ईजी आएगा, स्ट्रेट पेपर आते हैं, स्ट्रेट क्वेश्चंस आते हैं, प्रीवियस ईयर पेपर का सीरीज चलाएंगे तो वहां से आइडिया लग जाएगा। बाकी आप लोगों में जो भी इसमें हमारे साथ प्रिपरेशन करना चाहते हैं YourPedia के साथ आप जुड़ के अपना प्रिपरेशन कर सकते हैं। Right everyone, thank you and all the best.